नमस्कार दोस्तों, आज की प्रेस वार्ता में आप सभी प्रेस बंधुओं का स्वागत है। दोस्तों, आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये है कि कैसे हमारा PDD Department हमारे jammu के लोगों को हरास कर रहा है, harassment हो रही है। मैं बताना चाहूँगा, पिछले काफ़ी दिनों से हमारे लोग कंप्लेन कर रहे हैं कि जब उनकी बिजली काटी जाती है, बिजली क्यों काटी जाती है? क्योंकि जो टाइम पर बिल पे लोग नहीं कर पाते हैं तो बिजली डिपार्टमेंट उनकी बिजली काट देता है। वैसे तो वैसे उनको काटनी नहीं चाहिए, टाइम देना चाहिए। चलो आपने काट भी दी, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। काटने के बाद जब लोग बिल पेमेंट करते हैं, बिल पेमेंट के बाद उनकी बिजली जो है इमीडिएटली रिस्टोर नहीं होती है। चलो इमीडिएटली छोड़ो, आप एक दो तीन चार घंटे में रिस्टोर कर दो, लेकिन ये नहीं होती है। बिजली उनकी कितने दिनों के बाद आती है? कईयों की दो दिन के बाद, कईयों के तीन दिन के बाद, चार दिन के बाद, पाँच छः दिन के बाद आती है। और वो भी बार बार जब हमारे लोग वहां पर जाते हैं, काफ़ी रिक्वेस्ट करते हैं, harassment के बाद चार पाँच छः दिनों के बाद बिजली आती है। तो ये मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा कि ये harassment नहीं है क्या हमारे लोगों के साथ? जैसे मैं कहना चाहूँगा, ठीक है, जब हम मोबाइल का बिल पेमेंट नहीं करते हैं तो होता है कि कुछ टाइम दिया जाता है हमें दस पंद्रह दिन का, उसके बाद हमारा कनेक्शन काट दिया जाता है। लेकिन जैसे हम पेमेंट करते हैं तो इमीडिएटली वो मोबाइल का कनेक्शन रिस्टोर हो जाता है। आज के ज़माने में मैं पूछना चाहूँगा, डिजिटल ज़माना है और आप हमारे लोगों के साथ क्या कर रहे हो, प्रताड़ित कर रहे हो। आज जब आपको पता है लोग बच्चों के एग्ज़ाम चल रहे हैं, एक एक पल कितना इंपॉर्टेंट होता है, और हमारे बच्चे इनफैक्ट पेरेंट्स जो उनके साथ बच्चों के साथ लगे होते हैं तो कैसे प्रताड़ित हो रहे हैं, तो ये देखा नहीं जाता। तो मैं पूछना चाहूँगा PDD Department से कि ये क्या कर रहे हैं आप लोग। पहले हमारे लोग चाहते थे, jammu के लोग चाहते थे कि स्मार्ट मीटर्स यहाँ पर नहीं होने चाहिए, उन्होंने प्रोटेस्ट भी किए बहुत, लेकिन कोई कुछ नहीं, किसी की सुनवाई नहीं हुई और आपने स्मार्ट मीटर्स लगा दिए। चलो ठीक है, लगा दिए सो लगा दिए, लेकिन ये क्या, what are you doing? हमको तो कहा गया था कि जब स्मार्ट मीटर्स ये वगैरह लग जाएंगे अब तो बिजली की कोई दिक्कत नहीं आएगी, ट्वेंटी फोर सेवन आपको बिजली मिलेगी। ठीक है, ये आपने कर दिया। और दूसरा, ये हम चार पाँच दिनों में देख रहे हैं कि कितने कट्स लग रहे हैं जगह जगह, हर आधे घंटे के बाद आप कट लगा देते हो, फिर एक आधे घंटे के बाद फिर से कट लगा देते हो। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगा PDD Department से, चीफ इंजीनियर साहब से कहना चाहूँगा, इवन की एलजी गवर्नर साहब से गुहार लगाना चाहूँगा कि हमारे लोगों को प्रताड़ित करना बंद कीजिए। वैसे और कई सारे इश्यूज हैं, मैं I don't want to get into all those issues right now. This press conference is specifically on this thing, electricity. तो इसलिए ये बंद कीजिए और हमारे लोगों पे कृपा कीजिए। धन्यवाद।